Hello everyone, welcome to Keystone Life Sciences. हम लोग इस समय cell biology के बारे में स्टडी कर रहे हैं। वहाँ पे मैंने आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स cell biology के बारे में जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको वो बताया। ठीक है, तो हमारी स्टडी सही डायरेक्शन में जा रही है या नहीं जा रही, इस चीज़ को चेक करने के लिए मैंने अपने जो प्रीवियस ईयर के CSIR के पेपर्स हैं वहाँ पे आए हुए क्वेश्चंस को चेक किया। तो कुछ क्वेश्चंस मुझे वहाँ पे मिले हैं जो हमने अभी तक टॉपिक्स कवर किए हैं, जो वहीं से पूछे गए हैं, तो उनको आज मैं आपके साथ थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हुए डिस्कस करना चाहता हूँ। ठीक है, उनमें से सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, which of the following is not an example of transmembrane transport between different subcellular compartment. ठीक है, सबसे पहले आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की बात कर रहा है और सबसे पहले जो नॉट लिखा हुआ है इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा कि not an example of किसके बीच में, ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट, मतलब मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हुए transportation between the different sub cellular compartment. Sub cellular compartment का मैंने मतलब भी मैंने आपको बताया था कि सेल्स के अंदर जो मेम्ब्रेन बाउंड कंपार्टमेंट्स पाए जाते हैं उनके बीच में ट्रांसपोर्टेशन की बात यहाँ पे हो रही है। ठीक है, और ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हम लोग देखते हैं कि transport from cytosol into the lumen of endoplasmic reticulum. मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो भी प्रोटीन साइटोसॉल से इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भेजी जाती हैं वहाँ पे एक चैनल होता है मेम्ब्रेन में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के, जिसको हम लोग ट्रांसलोकॉन बोल रहे थे, और उस ट्रांसलोकॉन को क्रॉस करते हुए, मतलब मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे हो रहा है, मेम्ब्रेन में चैनल है उसको क्रॉस करते हुए प्रोटीन जा रही, तो पहला ऑप्शन यहाँ से हट जाता है। दूसरा ऑप्शन आप लोग देखते हैं, transport from endoplasmic reticulum to the Golgi complex. ठीक है, अब यहाँ पे आप लोग देखिए कह रहा है ट्रांसपोर्ट फ्रॉम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। मैंने आपको बताया था यहाँ पे Vesicular Trafficking होती है, पहले प्रोटीन्स को वेसाइकल में पैक किया जाता है, फिर वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गाल्जी बॉडी तक भेजी जाती हैं और ये वेसाइकल गाल्जी मेम्ब्रेन से जाकर के फ्यूज करती हैं और अपने प्रोटीन को रिलीज कर देती हैं। यहाँ पे ट्रांस मेम्ब्रेन कोई ट्रांसपोर्ट ऐसा नहीं हो रहा है कि मेम्ब्रेन को क्रॉस करना पड़े, सीधे मेम्ब्रेन फ्यूजन का केस है ये। ठीक है, तीसरा ऑप्शन हमारा देखिए क्या है, transport from stroma to thylakoid membrane. यहाँ पे मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन होता है। ठीक है, transport from mitochondrial intermembrane space into the mitochondrial matrix. मैंने आपको ये पूरी प्रोसेस बताई है कि वहाँ पे टिम एंड टॉम दो चैनल प्रोटीन्स पाई जाती हैं जिनके थ्रू माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन होता है। मतलब तीसरे में भी मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, चौथे में भी मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, मतलब ये ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट है। ठीक है, सिर्फ दूसरा एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ पे Vesicular Trafficking हो रही है, यहाँ पे ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहा है। इसका मतलब हमारा कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, that is the option number second, transport from the endoplasmic reticulum to the Golgi complex. ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
सेकंड क्वेश्चन भी हमने Secretory पाथवे से ही लिया हुआ है। यहाँ पे पूछा गया है fluorescently tagged protein was used to study the protein secretion in the yeast. मतलब ईस्ट है, ईस्ट कोई एक प्रोटीन सिक्रीट करती है और उस प्रोटीन को क्या किया गया है, फ्लोरेसेंस डाई से टैग कर दिया गया है, ठीक है, और फिर उस फ्लोरेसेंस को ऑब्जर्व किया जा रहा है। तो फिर यहाँ पे कह रहा है फ्लोरेसेंस वाज ऑब्जर्व्ड इन, वहाँ पे कौन कौन सी प्रोटीन्स ऐसी होंगी जहाँ पे फ्लोरेसेंस ऑब्जर्व किया जाएगा, ठीक है। या तो प्रोटीन, अब यहाँ पे देखिए तीन, तीन स्टेटमेंट इन्होंने दिया है। द गाल्जी बॉडी में वो प्रोटीन हमको दिखेगी जो फ्लोरेसेंस की गई है, Secretory वेसाइकिल में दिखेगी और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में दिखेगी, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वो Secretory प्रोटीन हमको दिखेगी। तो मैंने आपको बताया था कि Secretory प्रोटीन जो सिंथेसाइज होती हैं वो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में सिंथेसाइज होती हैं, फिर उनको गाल्जी बॉडी में मॉडिफिकेशन के लिए भेजा जाता है, फिर वहाँ से वो Secretory वेसाइकिल में पैक होकर के कहाँ पे जाती हैं, अपने टारगेट डेस्टिनेशन, जो भी उनका डेस्टिनेशन है वहाँ तक भेजी जाती हैं। तो ये पूरी प्रोसेस वहाँ पे होती है, ठीक है। तो पहला स्टेप हमारा क्या आता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मतलब सिंथेसिस जो हो रही है वो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में हो रही है। इसका मतलब हमको फ्लोरेसेंस सबसे पहले कहाँ पे दिखेगा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में दिखेगा। मतलब कि सी वाला जो है आप लोग देखिए, सी सबसे पहले किस में है, तो थर्ड ऑप्शन में सबसे पहले सी है और फोर्थ ऑप्शन में सबसे पहले सी है, मतलब इन्हीं दोनों में से एक ऑप्शन हमारा सही होगा, वन और टू यहाँ से आउट हो गए, ठीक है। उसके बाद प्रोटीन भेजी जाती है गाल्जी बॉडी में, ठीक है। तो आप लोग देखिए कि ए वाला ऑप्शन सी के बाद किस में है, तो थर्ड वाला ऑप्शन जो है वहाँ पे ए के बाद में, मतलब इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद में गाल्जी का ऑप्शन ये लोग दे रहे हैं। इसका मतलब, और फिर आप लोग फोर्थ में देखिए तो वहाँ पे बी आ जा रहा है, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत हो गया। तो यहाँ पे सबसे पहले जो प्रोटीन हमारे जो फ्लोरेसेंस दिखेगा वो हमें दिखेगा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, जो कि साइट ऑफ सिंथेसिस है, उसके बाद गाल्जी बॉडी में और फिर Secretory वेसाइकिल में। मतलब ऑप्शन थ्री यहाँ पे सही हो जाएगा, सी, ए और बी, ये सीक्वेंस यहाँ पे सही हो।